आत्मबोध के मार्ग में जब हम ध्यान साधना करते हैं, चाहे मंत्र कीजिए, जप कीजिए, मंत्र जप में थोड़ा सा फर्क है। मंत्र कोई इष्ट को लेकर उसके लिए कुछ समय या 108 बार या 1000 या 21 बार या 1008 बार करना है, सुबह या शाम करना है, एक विशेष स्थान होता है, समय होता है, उस टाइम में हम मंत्रों को लेकर जपते हैं। एक तो जप होता है, जैसे राम राम राम, राधे राधे राधे, या राधा राधा राधा, राधे राधे भी कहे, राधा राधा भी कहे, शिवा शिवा भी कहे, कोई भी जिस जो आपको अच्छा लग रहा है, जिस शब्द से आपका भाव जुड़ रहा है उसको लेकर, तो वो 24 आवर्स जप सकते हैं, चलते फिरते घूमते फिरते जप सकते हैं। जैसे कहा जाता है ना, अपने श्वास पर 24 आवर्स ध्यान रखो, चलते फिरते घूमते फिरते, तो भी एक प्रकार का जप ही हो गया। श्वास को पकड़ लिया है, आ रहा है जा रहा है, उसको देख रहे हैं, तो ये एक तो जप हो गया। और मंत्र में ये छोटे से अंतर है, लेकिन ये दोनों आपको वहीं पे लेके जाएगा। या इसके बाद जो भजन हो, कीर्तन हो, सत्संग हो, कोई डांस हो, नृत्य हो, म्यूजिक हो, ये सब हमें ऊपर लेके जाता है, शुद्ध करता है हमारे चित्त को, मन का मैल दूर करता है और ऊपर ही लेके जाता है। ढेर सारे ऐसे चीजें हैं। तो मार्ग कोई भी हो, जब हम चलते हैं तो यात्रा होती है वापसी जहां से हम आए हैं अपने स्वरूप तक। तो इसमें जो kundalini jagran की अनुभूति होती है लोगों के साथ, अभी तो मैं शुरुआती में kundalini jagran पे थोड़ी बातें कर लेता हूँ, हो सकता है बाद में इसके ऊपर में हम कुछ बातें नहीं करेंगे। होता है इस मार्ग में थोड़ी सी अनुभूति हो जाता है कुछ, क्योंकि इसकी विज्ञान थोड़ी ऐसी है, समझ लीजिए, बड़े ध्यानपूर्वक समझिएगा मैं जो बातें कहने वाला हूं। आपके स्थूल शरीर के पीछे यानी इसके अंदर, आपको पता है कई तरीके से समझाया गया है पंचकोश के बारे में भी, लेकिन मैं यहाँ पे बस स्थूल सूक्ष्म यानी कि physical body, subtle body and causal body, एक कारण शरीर है। कारण शरीर आप लोग बहुत सुने होंगे, गुरुओं को सुनते हैं, पढ़े भी होंगे, जो अव्यक्त प्रकृति त्रिगुणात्मक जो शक्ति है, समष्टि अव्यक्त प्रकृति, उसको ही हम कारण शरीर कहते हैं। उसी कारण शरीर से सूक्ष्म शरीर बनता है। वही सूक्ष्म शरीर फिर यह स्थूल शरीर धारण करता है। ऐसे एक बीज, एक बीज जब सर्वप्रथम इस पृथ्वी पर पेड़ पौधे जब आए तो वह पहले कहाँ थे? अव्यक्त स्थिति में थे। जल, सूर्य, मिट्टी, पंच महाभूतों को योग में आने के कारण जब हम योग में, योग जैसे स्त्री पुरुष भी योग में आते हैं तो कोई बच्चा उत्पन्न होता है, तो योग में आने के कारण कुछ नई सृष्टि फिर होती है, कुछ एक नया संयोग होता है। जब दो योग आते हैं तो कुछ संयोग बनता है। तो उस प्रकार से फिर पेड़ पौधे ढेर सारे, लेकिन वो पेड़ पौधे भी पहले कहाँ थे? अपने सूक्ष्म जगत में। सूक्ष्म जगत तो फिर उसके पीछे और एक जगत है, अव्यक्त समष्टि प्रकृति। अब प्रकृति कहे तो सत रजस तमस, तो समष्टि र-, सत, समष्टि रजस, समष्टि फिर तमस, इन तीनों के अव्यक्त अवस्था में थे। जैसे ये अभी हम इसको क्या कहेंगे, इस क्या है ये? शॉल है। लेकिन इसको अगर कोई ज्ञानी थोड़ा सा पकड़े तो ये शॉल तो अच्छा से पकड़े तो क्या बोलेगा, ये तो कोई धागा है। हम धागा को इस तरीके से गूंथ दिया है तो इसको हम क्या कह रहे हैं, शॉल है। अब दो व्यक्ति झगड़ा भी कर सकते हैं, यार ये शॉल है, कोई कहेगा नहीं ये धागा है, दोनों अपने दृष्टिकोण से सही है। और कोई इन दोनों से थोड़ा सा और ज्यादा ज्ञानवान होगा तो वो कहेगा क्या, ये शॉल भी नहीं है, धागा भी नहीं है, ये तो कॉटन से आ रहा है, कपास से आ रहा है, रुई से आ रहा है। अब उससे भी थोड़ा कोई और जानेगा तो ये कपास और रुई का भी सोर्स को पकड़ेगा, वो तो कहेगा वो वो है, बस रूप बदला है, परिवर्तित होते आया है। इसी प्रकार से उन्हीं पेड़ पौधे और शॉल की तरह आपने भी ये शरीर का शॉल के माफिक ये शरीर पकड़े हुए हो। ये अलग नहीं है इसकी कहानी, जो कहानी इसकी है वही कहानी आपके साथ है। So here the physical body, the subtle body and the causal body. The causal body is the source.
वो है। तो इस सूक्ष्म यात्रा में आपके स्थूल शरीर में जो सटल बॉडी है, so there are 114 energy centres. बहुत सूक्ष्म बातें कहने वाला हूं, ध्यान से समझना है। 114 एनर्जी सेंटर्स है। उसी एनर्जी सेंटर्स को, अब एनर्जी सेंटर मतलब एक जंक्शन पॉइंट है जहां से ऊर्जाओं का संचार होता है, वहां से कुछ सिग्नल्स ब्रह्मांड का रिसीव करता है वो, उसकी चेतना का विस्तार होता है, ऊपर उठता है। तो हमारे अंदर में एक सौ चौदह, one hundred and fourteen chakras कह देते हैं। चक्र इसलिए कहा जाता है कि पूरे ब्रह्मांड एक चक्राओं में है, एक सर्कल में है, हर चीज घूम रही है। तो यहां पे भी उसको एनर्जी सेंटर, कुछ कहते हैं कि वो त्रिकोण में आके मिलता है, लेकिन फिर वो संचार होता है, लेकिन उसकी जो प्रभाव है एक सर्कल में होता है, ऊर्जाएं प्रवाहित होती है, हमारे अंदर की चेतना फिर बढ़ती जाती है। तो मेजर जो चक्रस कहा गया, जैसे ईड़ा पिंगला बहुत दिनों से हम बात करके आ रहे हैं, तो हमारे मूलाधार चक्र से लेकर यहां तक सहस्रार चक्र तक 7 चक्र, लेकिन है टोटल 114 चक्र की बात की गई है योगिक सिस्टम में। उसमें से दो जो है उसको जागृत करने की जरूरत नहीं है, पहले दो, क्योंकि वो शरीर से बाहर है। रह गई 112, तो 112 में से भी आपको और दो या चार को जागृत करने की जरूरत नहीं है, 108 पे काम करना पड़ेगा। तो आज हम 108 का रहस्य भी जानेंगे, क्यों माला को भी 108 बार ही फेरना है, जप क्यों 108 बार, माला मंत्र 108 बार, 108 का रहस्य भी हम जानेंगे। आपको ध्यान धारणा समाधि से 108 या मंत्र जप से only you have to work on the 108 chakras to activate them, just 108, क्योंकि ये 108 का एक बहुत बड़ी रहस्य है इस ब्रह्मांड में। ये 108 चक्र, अब तो आप 7 चक्र में से भी 5 चक्र 6 चक्र जागृत होते हैं तो कुछ लोग बोलते हैं बस हो गया यही है सब कुछ। नहीं, ये 7 चक्र एक्टिवेशन के बाद बाकी और अभी भी जो चक्र बाकी है 108 में से, उन सारे चक्रों को भी जागृत करना है। क्यों? वो छोटे छोटे एनर्जी सेंटर्स होते हैं, एनर्जी पॉइंट्स होते हैं हमारे सूक्ष्म शरीर में। तो जब तक आपको 108 चक्र जागृत ना हो तब तक इसमें आगे बढ़ते रहना चाहिए। जैसे ही 108 जागृत होगा, बाकी जो चार चक्र है इसके जागरण के फोर्स की वजह से, जैसे होता है ना कि एक बीमारी है, कई बीमारी है, लेकिन इस बीमारी के ठीक हो जाने से इसके प्रभाव से और कई अन्य बीमारी भी ठीक हो जाती है। तो इस प्रकार से 108 चक्र पूरी तरह से जागृत जब होगा तो इसके फोर्स के वजह से और चार चक्र अपने आप खुल जाएँगे और दो चक्र तो ऊपर है ही, लेकिन ये दिखाई नहीं देंगे आपको। ये अति सूक्ष्म चीज है, इन आँखों से अनुभूति से आप पकड़ नहीं पाएँगे जल्दी इनको। बहुत ध्यान, बहुत शांत स्थिति में रहेंगे तब कोई बिरला ही इसको पकड़ेगा। तो ये रही 108 चक्र की जर्नी। आपकी जो अनुभूति अवेकनिंग जो हो रही है, इसके बाद भी आपको बहुत आगे बढ़ना है। अब ये 108 जागरण के बाद ये आपके लिए इस प्रकार काम करेगा। ब्रह्मांड में जो व्यापक फैकल्टीज है, स्पिरिट्स है, या ब्रह्मांड की समस्त शक्तियों को प्राचीन मूर्धन्य मनुष्यों ने देवी देवता के रूप में परिकल्पित किया है, इन्हीं सूक्ष्म शक्तियों को। तो ये जागृत होने का मतलब है, आप कई शास्त्रों में देखोगे तो एक एक चक्र में देवियों की अधिष्ठान है कहते हैं, देवियों के अधिष्ठान है। लेकिन आप देवी को ढूंढोगे पाओगे तो नहीं मिलेगा। हो सकता है आपने फोटो देखा है तो फोटो आपका मन में है, in your mind, when you, uh, when you have seen a picture of Devi और something and it has gone into your subconscious mind, then you can see it in your mind, which is illusion, totally illusion है। Maybe you can see it in energy form, it is giving you the power also, the force, the motivation, the inspiration you are receiving from that Devi also. But yet it is illusion on the journey of self, on the journey to realize the truth. These are all illusion. It's okay. You are experiencing it. You are getting the power. Something is happening in your body. Yet, I have to tell you that you have to reject and you have to keep moving on forward. You have to keep going ahead. You don't have to get stuck to any kind of the experience. ये ध्यान में रखना। तीन देवियों का अधिष्ठान कहा गया है, इसी में वो दस देवियों का भी अधिष्ठान कहा गया। बहुत सारे लोगों ने जिस तरीके से जो समझाया बताया।
अब ये मैं आपको पूरी तरह से नहीं बताऊंगा कि ये जागरण होने से क्या होता है, ये जागरण होने से क्या होता है, क्योंकि आजकल यूट्यूब में यहाँ वहाँ से सुन लिए होंगे आप लोग। मैं मेजर बातें बताऊंगा। जैसे जैसे ऊपर जागृति होती है, फिर और अन्य एनर्जी सेंटर्स खुलते हैं, तो आप ब्रह्मांड के, पूरे ब्रह्मांड के हर चीज एनर्जी है और एक वाइब्रेशन में काम करता है। निकोला टेस्ला से लेकर अल्बर्ट आइंस्टाइन से लेकर जितने बड़े महावैज्ञानिक हुए, उन सब वाइब्रेशंस को पकड़े। वाइब्रेशंस, फ्रीक्वेंसी, एनर्जी, इन्हीं के द्वारा आपको ज्ञान मिलने वाला है, इन्हीं के द्वारा आपको आविष्कार मिलने वाला है, इन्हीं के द्वारा कुछ इन्वेंशन एंड डिस्कवरीज होने वाली है। हर चीज एनर्जी है, उसका वाइब्रेशन है, फ्रीक्वेंसी है। कौन किस फ्रीक्वेंसी पे कनेक्ट होता है इस प्रकृति के फैकल्टीज के साथ। एग्जाम्पल, इसी पृथ्वी पर कोई उस परम प्रेम स्वरूप वाइब्रेशन के साथ कनेक्ट हो जाता है। अभी वाइब्रेशनल वर्ल्ड के बात बता रहा हूं, वाइब्रेशनल वर्ल्ड। अभी सत्य में कोई वाइब्रेशन नहीं है, इन सबसे परे है। हम अभी प्रकृति के, I am talking about the faculties of the nature, the energies of the nature which are worshipped as gods and goddesses in many religions. I am talking about that. हम उसकी बातें कर रहे हैं। तो यहीं पे कुछ लोग हाई फ्रीक्वेंसी, हाई वाइब्रेशन में जीवन के जीते हैं। कैसे, इस बात को हम समझते हैं। मान लीजिए आपके घर में रेडियो है, you got a radio, आपके घर में रेडियो है, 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 बहुत सारे लोगों के घर में। हो सकता है किसी के घर में रेडियो नहीं है या टेलीविजन नहीं है। अब रेडियो में आपने जब चालू करते हो तो जिस फ्रीक्वेंसी पे लगाते हैं वही फ्रीक्वेंसी कैच करता है और वही आप सुनने को मिलता है, या टेलीविजन जिस चैनल को लगाते हैं वही। लेकिन जहां से ब्रॉडकास्ट किया जा रहा है वहां से तो हर चीज ब्रॉडकास्ट किया जा रहा है। आप अपने रेडियो में कौन सा चैनल लगा रहे हो ये तो आपकी बात है। तो मेरे कहने का मतलब है प्रकृति जो है समस्त ब्रह्मांड के ज्ञान यहीं पर ब्रॉडकास्ट कर रही है, any time 24 hours into 7। प्रकृति की ब्रॉडकास्ट एनी टाइम चालू है। आपका शरीर और इसके अंदर जो सूक्ष्म शरीर है ये रेडियो है, रेडियो। आप कौन सी फ्रीक्वेंसी लगाते हैं? तो ये जो प्रकृति ब्रह्म स्वरूप, कर्ता स्वरूप, परमात्मा को कर्ता भी कहा गया, अकर्ता भी कहा गया, अलग अलग भाषाओं में अलग अलग गुरुओं ने कहा है। एनी टाइम हर चीज के सिग्नल्स दे रही है।
तो कौन कौन से सिग्नल्स को कैच करता है, उसी प्रकार के प्रकृति के डिपार्टमेंट के साथ जुड़ जाता है। जैसे यहाँ पे डिपार्टमेंट है बीजेपी का, कांग्रेस का, हमेशा विरोधी दल है, तो प्रकृति में भी दो विरोधी दल आप समझ लो। अरे एक है न्यूट्रल, तीन है हमेशा, सिर्फ नेगेटिव एंड पॉजिटिव नहीं, नेगेटिव एंड पॉजिटिव में भी एक दोनों को संतुलित करने के लिए एक न्यूट्रल भी होता है, हमेशा विरोधी दल भी होते हैं। अब नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी जी हैं प्राइम मिनिस्टर, लेकिन हम जब कहते हैं बीजेपी सरकार तो पूरे बीजेपी सरकार को एक साथ कहते हैं क्या, बीजेपी सरकार। लेकिन बीजेपी सरकार के जब हम अध्ययन करेंगे तो उसमें कितने डिपार्टमेंट है, कितने एमएलएज हैं, कितने चीफ मिनिस्टर्स हैं, कितने एमपीज हैं, कितने वार्ड मेंबर्स हैं, बहुत सारे आ गए, एक डिपार्टमेंट मिलकर चला रहे हैं। इसी प्रकार से हम जब, जब कहते हैं प्रकृति तो सब एक साथ, लेकिन प्रकृति के अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट फैकल्टीज होती है। तो ब्रह्मांड में सारी बीमारियाँ उपलब्ध है, all the disease are available in the universe and all the treatments of the disease are also available in the universe. The thing is that with which department you are doing the yoga, you have got the signal. आप प्रकृति में हम कहते हैं मंडल यानी कि विभाग, जैसे अब लोग यहाँ पे आए हैं, आप परम, परमेश्वर से योग करने में, हम योग करेंगे किसे? परमेश्वर से, परमात्मा से। क्यों? क्योंकि सब कहा है कि परमात्मा, परमात्मा से योग करने से ही हमें मुक्ति मिलती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हमारे सूक्ष्म शरीर, स्थूल शरीर के द्वारा प्रकृति में विविध प्रकार की शक्तियाँ जो व्यापक है उनके साथ भी योग हो जाता है। तो इसी प्रकार से प्रकृति में यानी कि ब्रह्मांड में एक बीमारी यानी कि रोग, रोग वाला डिपार्टमेंट भी ब्रह्मांड में विद्यमान है, जहाँ से रोग, दुख, शोक मिलने वाला डिपार्टमेंट है। जिसने अपने रेडियो का सिग्नल यानी फ्रीक्वेंसी उसमें लगाया तो वो ब्रह्मांड के रोग वाले डिपार्टमेंट के साथ सूक्ष्म तत्व है वो, उसके साथ योग होने लग जाएगा तो उसके भी जिंदगी में पूरी बीमारी की बीमारी आएगी, उसके खानदान के भी, क्योंकि उसने योग परमात्मा से नहीं कर रहा, उसने योग कहीं उस मंडल से कर लिया है, उस विभाग से योग हो गया है जहां से उसकी जिंदगी में बीमारी ही बीमारी आएगी। जैसे योग होगा तो आपका जीवन शैली बदल जाएगा। उस डिपार्टमेंट से जैसे योग होगा तो जीवन शैली बदल जाएगा, आपका खाना पीना सब बदल जाएगा। आप ऐसे तेल मसाला घी का सेवन करेंगे कि रोग होगा। कैसे? क्योंकि आपके अंदर ऐसी सूक्ष्म एनर्जी ही प्रवाहित होगी, ऐसी इंस्पिरेशन और प्रेरणा ही आएगी कि गलत होटल में लेके जाएगा, गलत रेस्टोरेंट में लेके जाएगा, गलत खाना के सेवन करवाएगा, गलत लोगों के संग होगा, गलत हर जगह में, और उसके अंदर वो सारी बीमारी धीरे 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 एक्टिव होने लगते हैं। फिर कोई आकर कोई समझाता है या डॉक्टर है या टीचर है या खुद ही पढ़ लेता है तो समझता है कि हम तो इस रोग वाले डिपार्टमेंट के साथ योग बन गया था, बहुत जिंदगी भी पार भी हो गई, जिंदगी निकल गई ऐसे भी। जब समझता है तब रोग निवारक वाले तत्व, रोग निवारक वाले तत्व के साथ धीरे से यहां से वो शिफ्ट होता है, तो उसके डिपार्टमेंट के साथ जब योग होता है तब उसके धीरे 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 चाहे एक्सरसाइज से, एक्सरसाइज की करने की प्रेरणा हो या सही डॉक्टर के पास जाने की प्रेरणा हो, प्रकृति उसके लिए चैनल बनाने लगती है और सही जगह पहुंचने लगता है। तब वो उन बीमारियों से जो कि योग बना था उनसे हटकर रोग निवारक उन तत्वों के साथ उसका योग बनने लगता है और धीरे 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 वो स्वस्थ होने लगता है। तो ये घटना स्थूल में भी हो रहा है और हमारे सूक्ष्म जगत में भी हो रहा है। हम प्रतिक्षण योग में किसी न किसी एक एनर्जी के साथ में योग में रहते हैं। जब कामदेव के साथ योग बनेगा तो पूरे शरीर में कामदेव की एनर्जी आ जाएगी, तो कामदेव के साथ योग बन गया आपका। कोई नेगेटिव देवता के साथ योग बन गया तो पूरे नेगेटिव हो जाओगे। गुस्से के साथ योग हो गया तो पूरे गुस्से हो जाओगे, क्योंकि सिग्नल लगा दिया उस गुस्से का। अब गुस्सा सिर्फ यही नहीं है, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी कहा था कि ये जो ब्रह्मांड है, the law of vibration which is in circle, which is in circle, तो जितने तत्व है, गुस्सा, लोभ, मीन्स एंगर, ग्रीड, जेलसी, जितने तत्व है जो हम आप देख, आप अपने अंदर ऑब्जर्व करेंगे तो देखेंगे कि ढेर सारे जो चीज है, इंग्रेडिएंट्स, जैसे खाना के लिए इंग्रेडिएंट्स देखते हैं, तो आपके अंदर ये सारी चीजें आई कहाँ से? इसको आने के लिए भी तो ब्रह्मांड में विद्यमान होना पड़ेगा। All these things are available in this universe, तो तभी आपके अंदर में ये आ रही है।
लेकिन ये एक वाइब्रेशन में है, एक लो में है। आप गुस्सा होंगे तो ऐसा मत सोचिए कि आप ही गुस्से, गुस्से का एक ब्रह्मांड में एक वाइब्रेशन है जो कि सर्कल में है, और पूरे पृथ्वी पर जितने लोग गुस्सा है वो सब लोग उस गुस्से के सर्कल में, यानी कि सागर में पानी में भी देखते हैं ना, उसको क्या कहते हैं, चक्राव, उसके चक्राव के चक्र में फंस गए हैं वो। उस वक्त आपने गुस्सा किया तो आपने भी रेडियो में वही लगा दिया फ्रीक्वेंसी, और पृथ्वी पे जितने लोग गुस्सा है उसके चक्कर में आ गया। उस वक्त आपका विवेक भी नष्ट हो गया, बुद्धि भी नष्ट हो गई, क्योंकि आप उन सर्कल में आ गए हैं। ये एक उदाहरण बता रहा हूं। जो लोग हमेशा wealth wealth wealth, money money money, wealth wealth wealth, पैसा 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 पैसा, मैंने देखा हूं इस पृथ्वी पर अनपढ़ व्यक्ति है, पढ़ाई लिखाई नहीं किया है, अंडर मैट्रिक है, हजारों करोड़ों का मालिक है, 500 करोड़ का मालिक है, अरबों का मालिक है। देखा हूं इंजीनियर्स है, डॉक्टर्स है, एम बी, एम बी ए किया हुआ है, वो नौकरी कर रहा है, तीस हजार, चालीस हजार, पचास, एक लाख, दो लाख के सैलरी ले रहा है, और जो दे रहा है वो तो बड़ा मालिक है। ये कैसा हो गया? वो हमेशा वेल्थ, यानी कि लक्ष्मी जो बोलते हैं ना, what we call Lakshmi, the vibration of the wealth, he has tuned with the frequency of the wealth. और उसमें अब एक बार ट्यून्ड हो गए तो जितने अमीर व्यक्ति है उसमें भी एक फ्रीक्वेंसी है, अमीरों में भी फ्रीक्वेंसी है। किस फ्रीक्वेंसी पे ट्यून्ड हुए हो उतनी ही वेल्थ आपके घर पे आएगी जी, क्योंकि उसी लेवल का आपका फ्रीक्वेंसी लगाए हो तो उसी लेवल का आइडियाज, वाइब्रेशंस, सोच आप ट्रांसमिट करोगे ब्रह्मांड के उस डिपार्टमेंट के पास जो कि आपके लिए बनाएगा वो। क्योंकि आप जो घर देख रहे हैं, किताब देख रहे हैं, ये तो वाइब्रेशन में थे, हम अपने संकल्प से इसको बनाया। ईटा पत, जो कुछ भी आप देख रहे हैं ये तो पंचभूत है, पंचभूत में थे आपके लिए, फिर मिट्टी बाली ये सब मिला के योग बनाकर आपके लिए तैयार होता है। लेकिन अपने एक अलग अवस्था में थे, अलग अवस्था से परिणित होकर अलग अवस्था में आते हैं। तो इसी प्रकार से वेल्थ के वाइब्रेशन में जब आते हैं, so all the people who are on the earth, on the earth, those who are in the vibration of the wealth, at what level, even in the frequency, automatically it doesn't matter how qualified you are, how intelligent you are, automatically your here your radio is going to get the ideas, thoughts, feelings, emotions, and you are going to transmit all these things, and things are happening on your way. लेकिन यहां से रेडियो का सिग्नल कुछ गरीबी का लगा दिया, जितना भी मेहनत करो अपने कॉन्शियस माइंड से, आप गरीबी रहोगे, सब लूटेगा, दुकान में सेल्स नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। और जिसका यहां का फ्रीक्वेंसी बदल गया, वो रोड पे, सड़क पे सब्जी दुकान भी खोल लेगा तो आने वाले 10 साल में देखोगे माल का मालिक बन गया, बड़ा रेस्टोरेंट खोल लेगा जी।
दुकान यहाँ में सारे खेल उस वाइब्रेशन की होती है, फ्रीक्वेंसी की होती है। इस तरीके से हम योग में आते हैं। पहली बात है, हम किस योग में आ जाते हैं ब्रह्मांड के। तो इस तरीके से आसुरिक, दैत्य, राक्षसी, जिसे हम नेगेटिव पावर्स कहते हैं, उनके योग में आ जाते हैं, उनके योग में आ जाते हैं। उनके योग में आ जाने के बाद हमारे जीवन नीचे आती है। सो कुंडलिनी शक्ति जब जागृत होती है, जब चक्र वगैरह सेंटर्स, एनर्जी सेंटर्स खोलते हैं, तो आपकी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है। और आप ब्रह्मांड के 108 जैसे जागृत हुआ तो ब्रह्मांड के ब्रह्मांड में विद्यमान 108 ऐसे फैकल्टीज है जो मुख्य है। आप समझ लो कि तुरंत प्रकृति के 108, जैसे हमारे जितने स्टेट है उस स्टेट में जितने चीफ मिनिस्टर है वो प्रमुख है एक एक स्टेट का, और सब का प्रमुख नरेंद्र मोदी को पकड़ते हैं। उसी प्रकार से 108 डिपार्टमेंट्स है जो ब्रह्मांड के संचालित करने वाले, उन 108 डिपार्टमेंट के साथ आपका योग बनने लगता है। इसीलिए 108 चक्र की जागृत के भी ज्यादा जोर दिया गया है। बाकी जो है वो और भी गिफ्ट में इधर से उधर आप योग बनने लगता है। अब आप इंटरनेट पे जाके या कहीं भी शास्त्रों में ढूंढेंगे 108 names of Shiva, you will get 108. 108 names of Durga, you will get 108 names. 108 names of Krishna, you will get 108 names of Krishna. It means एक नाम है, 108 उसकी अलग-अलग आयाम है, Dimensions है, जिसके साथ हम योग करने में सक्षम होते हैं। योग करने का मतलब हम फ्रीक्वेंसी वहां लगा सकते हैं और वो ज्ञान हमारे द्वारा प्रवाहित हो सकती है। और कैसे प्रवाहित होगी? वाइब्रेशंस में। जब फ्रीक्वेंसी लगेगी वाइब्रेशंस में, बात समझना है। तो जैसे 108 हमें जागृत होता है तो धीरे धीरे, तुरंत नहीं समझ में आएगा, धीरे धीरे योग बनने लगेगा। तो जैसे मैंने कहा कि कोई रेडियो या टेलीविजन तो उन लोग ब्रॉडकास्ट कर ही रहा है, लेकिन आप कौन सा चैनल लगा रहे हो ये तो आपकी डिसीजन आप ले रहे हो कि मुझे कौन सा लगाना है। तो प्रकृति यानी ब्रह्मांड हमेशा वो ट्रांसमिट कर ही रहा है। अब लेने वाला ले नहीं पा रहे, यहीं पे लेने वाला बहुत कुछ ले लेता है, आज अपना ट्यूनिंग, अपना फ्रीक्वेंसी उस पर लगाया ही नहीं है, या कुंडलिनी शक्ति जागृत नहीं हुई है, अन्य चक्र जागृत नहीं हुए हैं, तो उसका लगेगा ही नहीं। अब तो सुन लो 108 का रहस्य। और अब 108 ब्रह्मांड में तो आयाम है ही, अब 108 ऐसे पौधे भी है इसी पृथ्वी पर जिससे आप दवाइयाँ इस प्रकार के बना सकती हो कि मेजर से भी मेजर बीमारी यानी कि डिजीज के ट्रीटमेंट करने के लिए ऐसे प्लांट्स भी मौजूद है। और ऐसे प्लांट्स भी है उसके विपरीत वाला 108 जिसको खाकर आपकी बहुत बीमारी भी हो सकती है। 108 काइंड्स ऑफ फ्रूट भी ऐसे मेजर लेवल पे अवेलेबल है जिसको खाने से आपके आध्यात्मिक यात्रा से लेकर kundalini jagran से लेकर आगे, क्योंकि जैसे हमने कहा 108 का रहस्य, तो 108 हर चीज में विद्यमान है, यानी कि आहारों में भी विद्यमान है। सिर्फ 108 प्रकार का आहार का सेवन करेंगे तो आहार की शक्ति से ये आपके लिए आपके लिए औषधि के काम करेगी। उस आहार का सेवन से आपके अंदर के जो मन है इस प्रकार से बन जाएगा कि मुझे ध्यान करना है, मुझे सत्संग सुनना है। उस आहार के ग्रहण से आपका कुंडलिनी शक्ति भी जागृत होने लगती है। आप कुछ नहीं कर रहे फिर भी थोड़ा सा, क्योंकि आपका वह 108 प्रकार के जो आहार और सिद्धि सिद्धि जो ले रहे हैं, औषधि से भी सिद्धि मिलती है, तो आहार भी हमारे लिए औषधि का काम करेगा उन आहार के वजह से। लेकिन वह 108 कौन सा आहार है, वह 108 कौन से फल मूल है, वह 108 कौन से मसाले हैं, वह 108 कौन से म्यूजिक है, ध्वनि, ध्वनियों से ध्वनि चिकित्सा होती है, वह 108 कौन से मंत्र है जिनसे हम 108 आयाम से जुड़ सकते हैं, 108 ब्रह्मांड के आयाम से जुड़ सकते हैं। इसी को कहा गया है कृष्ण को 108 गोपियां बहुत प्यारी थी, इसीलिए उसमें भी जब कहा जाएगा वैष्णविज्म में 108 बार करो। एटॉमिक नंबर भी 108 है। म्यूजिक ज्ञान संगीत में भी जाओगे तो 108 का रहस्य मिलेगा, हर जगह में 108 का रहस्य मिलेगा। जप भी करना है तो 108 बार करना ही है, माला जब जपेंगे तो। बात इतनी नहीं है, और समझ लो। The parameter of diameter, the diameter of the earth, earth की जो डायमीटर, जो व्यास है, और सूर्य की जो है, और इसकी और उसकी जो दूरी है वो भी 108 टाइम्स ही है। डिस्टेंस भी है, और सूर्य की जो डायमीटर है और अर्थ की जो डायमीटर है, ये भी अर्थ के 108 टाइम्स डायमीटर भी है। एक तो डिस्टेंस भी और ये डायमीटर भी। बात इतनी ही नहीं है, अगर आप देखोगे तो जो मून की जो डायमीटर है और अर्थ की डायमीटर और उसके डिस्टेंस जब डिवाइड करोगे तो ये भी 108 ही है, एक्स वन टाइम्स।
तो इसीलिए ये 108 ब्रह्मांड से लेकर और आपके ये शरीर में भी 108 का रहस्य है। इसीलिए kundalini jagran के बाद अभी रुकना नहीं है। 108 एनर्जी सेंटर्स, 108 आयाम मतलब यहाँ खुलनी चाहिए ताकि हम उस 108 के साथ योग कर सके, फ्रीक्वेंसी लग जाए। ये थोड़ी द्वैत की बात है, द्वैत की बात है ये। उसके बाद रही 108 के बाद 4 जो चक्र है वो अपने आप खुल जाते हैं, दो जो है अपना है ही। लेकिन अंत में जब आत्मा ज्ञान में ईड़ा पिंगला सुषुम्ना नाड़ी ये चक्र 108 ये सब या उसके ऊपर और कई आयाम जो भी आयाम है 8-10 जो भी आयाम मिले, ये सब छोड़ देना पड़ता है, सब कुछ। All the dimensions, all the energy centers, all the chakras, Ida, Pingala, Sushumna, everything have become for you totally melted away, and you will get the Mahashunya. That is the truth. Kabira used to call it Shruti Sharir once he told me, actually I didn't know about this also.
सुरती शरीर।
हाँ, उसको हम महाशून्य या सत्य या बोलते हैं। अब वही है, आप भी नहीं हो। Only he is there, you are not there.
ji.
All these things have been totally finished, dissolved.
Even सुरती शरीर भी छूट जाता है।
सब कुछ, वो भी एक होनेपन का स्थिति है तो वो भी नहीं है, जो है सो है, उसका नाम ना देना ही अच्छा है।
जी।
उसके बियॉन्ड और कुछ नहीं है, there is nothing beyond that. क्योंकि वहाँ जब पूरी तरह से आप हो गए ही नहीं, आपके अंदर की जो होनेपन का जो अहम भाव है वो पूरी तरह से डिजॉल्व हो गया। लेकिन इसमें जो मैंने कहा अभी तक योग होने का, इसमें अहम भाव बना रहेगा,
जी।
समझ लेना। तो kundalini jagran में पूरी तरह से अहम भाव रहता है, तभी तो आप बोलते हो कि मेरे अंदर जागृत हुई है। तो मेरे कहने का मतलब है ये कौन कह रहा है कि मेरे अंदर की कुंडलिनी शक्ति जागृत हुई है?
108 का मालिक कौन है सर जी?
108।
उसका मालिक भी आप ही है।
हमें है। वो कैसे?
सूर्य के किरणें का मालिक कौन है?
वही है।
वही है। तो ऐसे ये भी है, उसका ही आयाम है। लेकिन ये आपको इन स्थूल आंखों से जो दिखेगी वैसा नहीं दिखेगी। पहले का ये फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशंस की बात है।
जी।